छात्रों, आज हम लोग सीखेंगे oxford junior english translation के exercise 125 का हल करना। और जैसे कि यहाँ पे आप सेंटेंस देख रहे हैं, एक लड़का है, चार लड़के हैं, लड़के हैं, एक गाय है। तो इसे आप कैसे बनाइएगा, जैसे है वैसे बना दे। जैसे कि आप देख रहे हैं एक लड़का है, तो एक का क्या लिखेगा, अ, अ, और लड़का का लिखेगा बॉय इज। तो क्या ये सही होगा? नहीं, ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। तो इसे हम कैसे बनाएंगे, इसे हम बनाएंगे, पहले डालेंगे इसमें there, पहले क्या डालेंगे, there. इसके बाद यदि सिंगुलर रहे तो इज लगाना है, यदि प्लूरल रहे तो आर लगाना है, ठीक है, ऐसे। और इसके बाद यदि सिंगुलर आए तो उसमें आपको अ या एन का भी प्रयोग करना है, ठीक है, वो भी काउंटेबल नाउन में। और इसके बाद जो नाउन आए वो यहाँ पे डालना है, इस तरह से, इस तरह से आपको बनाना है। देखिए आपको समझना है ईज कहाँ लगा है, तो ईज आपको सिंगुलर नाउन में लगाना है, सिंगुलर में, और आर आपको प्लूरल में लगाना है। और अ का प्रयोग जब जो है कॉन्सोनेंट से, जब कोई नाउन जो है सिंगुलर नाउन, वो भी काउंटेबल नाउन कॉन्सोनेंट से शुरू हो तो उसमें अ का प्रयोग करना है, अगर वॉवल से शुरू हो तो एन का प्रयोग करना है। जैसे देखिए एक लड़का है तो क्या लिखेंगे, पहले there, क्या लिखेंगे, there, there सिंगुलर है, is a boy, there is a boy. देखिए बॉय जो है बी से शुरू हुआ है, जो कि एक कॉन्सोनेंट है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे अ लगा। अब देखिए चार लड़के हैं तो ये तो प्लूरल है, तो क्या लिखेंगे, there, there are four, four, four लिखे, F O U R, four, four F है ये, ठीक है। इसको क्या करते हैं, दूसरा लिख देते हैं, फोर लिख देते हैं ऐसे, F O U R, there are four boys हो जाएगा, boys, there are four boys, इस तरह से। लड़के हैं, लड़के हैं तो ये जो है प्लूरल है, तो लिखिए there, there are boys, लड़के हैं। एक गाय है, लिखिए there, there is a cow, एक गाय है, there is a cow. दो गाय हैं, लिखिए there are two cows, there are two cows. गाय हैं, लिखिए there, प्लूरल है ये, there are काउज, गाय हैं, there are काउज। एक बच्चा था, देखिए था आ गया है, तो इसे आप कैसे बनाइएगा, इसे आप ऐसे ही बनाइएगा, लिखिएगा पहले there, पहले लिखिएगा there, और यहाँ पे ई जा रहा है ना, तो आपको वाज वेयर लिखना होगा, वाज या फिर वेयर। और ऐसे ही काउंटेबल नाउन आए तो आपको अ का प्रयोग करना है ऐसे, और एन का भी प्रयोग करना है इस तरह से, और प्लस नाउन इस तरह से बनाना है। यहीं पे चेंज हो गया है कि ईज के जगह आपको जो है वाज का प्रयोग करना है, आर की जगह वेयर का प्रयोग करना है ऐसे। एक बच्चा था तो ये सिंगुलर है, लिखिए there, there was a child, there was a child, एक बच्चा था। दो बच्चे थे, लिखिए there, there और वेयर लिखिए, वेयर टू चिल्ड्रेन, चाइल्ड से चिल्ड्रेन हो जाएगा। बच्चे थे, लिखिए there, there were children. वहाँ एक लड़का है, देखिए यहाँ पे जो है पहले वहाँ आ गया है, तो इसे आप कैसे बनाइएगा, अगर मान लीजिए आपको है रहे तो इसके लिए और था रहे इसके लिए भी लास्ट में आपको क्या करना है, दोनों में आपको वहाँ के लिए क्या लगा देना है, there, वहाँ के लिए आपको there लगा देना है लास्ट में, ठीक है, छोटा दीजिएगा यहाँ पे, वहाँ के लिए there और यहाँ के लिए हेयर, यहाँ के लिए हेयर लगा दीजिए, ये भी छोटा दीजिएगा। समझ गए आप। यदि वहाँ आए तो लास्ट में आपको क्या करना है, सेंटेंस के लास्ट में there लगा देना है, वहाँ रहे तब, और यहाँ रहे तो यहाँ के लिए हेयर लगा देना है, और ये ऐसे ही यूज होगा there सभी में। देखिए वहाँ एक लड़का है तो लिखिए there, there is a boy there, वहाँ के लिए there, there is a boy there. यहाँ एक गाय है, लिखिए there is, there is a cow here, there is a cow here. वहाँ बच्चे थे, देखिए वहाँ बच्चे थे तो लिखिए there, और ये प्लूरल है तो वेयर आएगा, there where, और बच्चे का लिखिए चिल्ड्रेन, चिल्ड्रेन, और वहाँ है तो there, there. चाय है, चाय है लिखिए there, there is tea, चाय है, there is tea. चाय थी लिखिए there was टी, चाय थी। वहाँ चाय है, देखिए वहाँ चाय है, लिखिए there is tea, और वहाँ there. ये जो है टी जो है अनकाउंटेबल नाउन है, इसलिए यहाँ पे अ एन का प्रयोग नहीं होगा। यहाँ दूध है, यहाँ दूध है तो लिखिए there है, है ना, there is milk, milk, और यहाँ का लिखिए here, there is milk here. एक पेड़ था, था है तो लिखिए there was, there was a tree, एक पेड़ था। वहां दस पेड़ थे, देखिए थे है तो लिखिए there, there और वेयर लिखिए, प्लूरल है, there were ten, ten trees, trees, और वहां है तो there, यहां पे लिख दीजिए there, there. एक आदमी है, एक आदमी है, लिखिए there is a man, एक आदमी है। एक राजा था, लिखिए there there था है वाज, वाज अ किंग, एक राजा था। एक लड़का और एक लड़की हैं, एक लड़का और एक लड़की हैं, तो लिखिए यहाँ से लिख देते हैं, ठीक है। There, there are, plural sentence है, there are अ, लड़का का लिखिए बॉय, बॉय एंड, एंड जोड़िए एंड अ गर्ल, गर्ल। एक शहर था, एक शहर था, लिखिए there, there और था है was, was a town, town एक शहर था। कुछ लड़के हैं, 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 तो लिखिए there, there are some boys, कुछ लड़के हैं। शांति है, लिखिए there is peace, there is peace, शांति है। ईमानदारी थी, थी है, लिखिए there, there was honesty, there was honesty, ईमानदारी थी। एक पुस्तकालय है, एक पुस्तकालय है, लिखिए there, there is a library, there is a library, एक पुस्तकालय है। वहाँ पत्थर है, वहाँ पत्थर है, ये जो है ये काउंटेबल नाउन है, पत्थर जो है काउंटेबल नाउन है, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एक नहीं लिखा है, तो फिर भी हमें जो है english में और डालना होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे वहाँ पत्थर है, लिखेंगे there is a stone, stone और वहाँ का लिखिए there, there is a stone there. यहाँ चार टोपियाँ है, लिखिए there, there are four, four caps, caps और यहाँ का लिखिए हेयर। एक मंदिर था, लिखिए there, there और यहाँ पे वाज आएगा, there was a temple, there was a temple. यहाँ कुछ है, ये जो है ये सिंगुलर नाउन है, ठीक है, तो यहाँ पे लिखिए there is और कुछ का लिखिए समथिंग, समथिंग हेयर।